It's not a game, it's a rage thing.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. कल की पोस्ट में मैंने पूछा था आपके मन में जितने भी सवाल हैं आप पूछिए, उन सभी सवालों का जवाब मैं आज की इस वीडियो में दूंगा। आज संडे है, जितने भी आपने सवाल पूछे थे उनका मैं जवाब दूंगा। आपके मन में अगर कोई और भी सवाल है इस वीडियो में पूछ सकते हैं, अगली बार जब मैं वीडियो लाऊंगा उन सभी सवालों का मैं जवाब दे दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो पहला सवाल है अनुज अग्निहोत्री की तरफ से, भाई हमें आईटीआर कब फाइल करना है और उसमें हमने जो कॉइन एयर ड्रॉप से बहुत पहले अर्न किया था उनका सोर्स बता पाना मुश्किल है, तो वो सब कैसे सॉर्ट आउट होगा। तो यहाँ पे आपने दो सवाल इसमें पूछ लिए हैं। पहला तो हमें आईटीआर कब फाइल करना है, साल के आखिरी मतलब हमें इकतीस दिसंबर से पहले आईटीआर फाइल करना होता है। तो आप जो भी हर साल कमाई करते हैं आपको टैक्स देना होता है। तो ये जो थर्टी परसेंट टैक्स है हमें गवर्नमेंट को देना है, ना ही किसी एक्सचेंज को। और प्लस आपने जो दूसरा सवाल इसमें ऐड किया है, जो कॉइन एयर ड्रॉप से बहुत पहले अर्न किया था तो उनका सोर्स बता पाना मुश्किल है, तो वो सब कैसे सॉर्ट आउट होगा। तो यहाँ पे बता दूँ, यहाँ पे जो कॉइन आपने एयर ड्रॉप में यहाँ पे अर्न किया है, एयर ड्रॉप मतलब कि टोटल आप उसमें जितना भी अमाउंट है वो आपको प्रॉफिट में मिला है, तो टोटल एयर ड्रॉप का जो प्रॉफिट है उसमें आपको थर्टी परसेंट टैक्स कटेगा। लेकिन आपने जो एयर ड्रॉप का कॉइन था उसको पाया और उसको सेल कर दिया इकतीस मार्च से पहले, तो आपको वो टैक्स नहीं, फ्लैट टैक्स जो थर्टी परसेंट है उसमें नहीं आएगा, वो नॉर्मल टैक्स स्लैब में आएगा। लेकिन एक अप्रैल के बाद अभी भी आपने उस कॉइन को होल्ड किया है, उसके बाद अगर आप सेल करते हैं वो टोटल एयर ड्रॉप प्रॉफिट माना जाएगा। एनएफटी हो गया, एयर ड्रॉप और ट्रेडिंग हो गया, इन सभी में हमें थर्टी परसेंट टैक्स देना है। तो इस चीज़ को आपको समझना है। अब यहाँ पे जो दूसरा सवाल है महेश चौधरी की तरफ से, सर गाला गेम्स लॉन्ग टर्म में कैसा रहेगा एंड कितना जा सकता है। देखिए अभी इस कॉइन की बात करूँ तो मैं यहाँ पे अगर मैं चार्ट लेके बैठूंगा तो टाइम लग जाएगा। जहाँ पे मैंने अभी रिसर्च किया है तो कुछ दिन पहले मैंने इस कॉइन का चार्ट देखा था, तो अभी ये बहुत अच्छा खासा डाउन है अपने हाई प्राइस के हिसाब से। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो बीच में एक ऐसा मौका आएगा जहाँ पे ये coin two X three X का आपको प्रॉफिट दे देगा, बड़ा पंप इसमें देखने को मिलेगा। ऐसा तब होगा जब बिटकॉइन में एक बड़ा पंप में देखने को मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूं, अगर आप ये कॉइन बाय करना चाहते हैं इसको आप बाय कर सकते हैं। दूसरा है रवि सिंह की तरफ से, सर ब्लॉकटोपिया कितना हाई जा सकता है, क्या इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। यहाँ पे बता दूं, जिन लोगों ने जितने भी कॉइन के बारे में सवाल पूछ रहे हैं वो अब मैं समझ गया हूँ, वो अब ऐसे कॉइन सर्च करें जिसमें प्रॉफिट अच्छा हो और प्रोजेक्ट भी अच्छा हो। इन दोनों सवालों में मुझे देख के लग रहा है कि लोग अब समझदार हो गए हैं कि हमें मीम कॉइन में इन्वेस्ट ना करके मेटावर्स या फिर गेमिंग प्रोजेक्ट है जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग है और हमें पास्ट में अच्छा रिटर्न दिया है, इस तरीके का कॉइन चुन रहे हैं। तो ब्लॉकटोपिया एक अच्छा प्रोजेक्ट है, इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए।
आप इसमें पाँच से छः महीने के लिए भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, आपको एक बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा। शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये जो दोनों कॉइन है इसमें आप इन्वेस्टमेंट करने से, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा सोच के मार्केट में आते हैं दो से तीन दिन में ही लखपति हो जाएंगे, पैसे हमारे डबल ट्रिपल हो जाएंगे। नहीं, अगर ऐसे कॉइन में पैसे डबल ट्रिपल हो रहे हैं तो वो एक स्कैम प्रोजेक्ट हो सकता है। प्लस अगर आपके पैसे डबल हो रहे हैं तो लालच नहीं करना है, सेल करके निकल जाना है। पंप और डंप वाले ऐसे बहुत सारे कॉइन आते हैं, लेकिन ये दोनों प्रोजेक्ट आप लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। अब यहाँ पे जो अगला सवाल है सनी पटेल की तरफ से, सर मान लो मैं एक लाख इन्वेस्टमेंट करता हूँ और टेन एक्स मतलब वो दस लाख रुपए हो जाता है और सेल कर देता हूँ और फिर दस लाख का इन्वेस्टमेंट करता हूँ, लेकिन इस बार मुझे ट्वेंटी एक्स का लॉस हो जाता है और अमाउंट पचास हज़ार ही बचता है, तो प्रॉफिट के हिसाब से मुझे तीन लाख टैक्स लगेगा। तो उस कंडीशन में क्या ढाई लाख टैक्स मैं कहाँ से पेड करूँगा? तो यहाँ पे बता दूँ सन्नी जी, आप एक लाख रुपए लेके मार्केट में उतरे हैं, यहाँ पे आपको नौ लाख मतलब यहाँ पे टोटल आपको टेन एक्स का प्रॉफिट हो गया, आपको टोटल दस लाख रुपए हैं, तो वहाँ पे आपको नौ लाख में आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना ही पड़ेगा, प्रॉफिट में आपको टैक्स देना है। अब यहाँ पे यही चीज़ तो लोग टैक्स में नहीं पसंद कर रहे हैं। सरकार का कहना है जो प्रॉफिट होता है वो हमारा है, जो लॉस होता है वो आपका है। अब यहाँ पे अगर आपको लॉस होता है वो आपका लॉस होगा, प्रॉफिट में आपको सरकार को टैक्स देना है। यही जो चीज़ है ये पसंद नहीं की जा रही है, इसके खिलाफ लोग आवाज़ उठा रहे हैं और सरकार भी इसके ऊपर एक्टिव हुई। कल के वीडियो मैंने बताया था गवर्नमेंट ने सिक्स मंथ का टाइम लिया है, वो क्रिप्टो के ऊपर रिसर्च कर रही है कैसे उसे रेगुलेट किया जाए, इससे रिलेटेड रिस्क है, इस कैटेगरी को उसे हटाया जाएगा। तो यहाँ पे ये जो आपने पूछा है ये आप मेन पूछा है क्या हम सेट ऑफ कर सकते हैं, यही जो मेन प्रॉब्लम है, आप सेट ऑफ नहीं कर सकते। आप अगर एक लाख रुपए लेके उतरे हैं मार्केट में, आपको टेन एक्स प्रॉफिट हुआ, तो उस दस जो आपने टेन एक्स प्रॉफिट कमाया है उसमें आपको तीस परसेंट सरकार को टैक्स देना है। अब आप दस लाख रुपए लगाते हैं, आपको ट्वेंटी एक्स का नुकसान होता है, उसमें आपको सरकार को टैक्स नहीं देना होगा, लेकिन आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, मतलब आपका लॉस ही होगा। तो यहाँ पे हर हालत में आपको प्रॉफिट पे टैक्स देना है, उस प्रॉफिट पे आप trading करेंगे तो आपका रिस्क है। तो इस चीज़ को यहाँ पे जो बिल में आया था, यही चीज़ जो मेन है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ट्रेडर थे जो थर्टी परसेंट टैक्स पे मान भी गए थे, लेकिन फिर उन्होंने देखा कि हम सेट ऑफ नहीं कर पा रहे हैं, पचास हज़ार रुपये का हमें प्रॉफिट हुआ, पचास हज़ार का लॉस हुआ, तो ऐसे में हम सेट ऑफ करना चाहें कि हमें जो लॉस हुआ और प्रॉफिट हुआ वो तो हमारा बराबर है, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको जो प्रॉफिट हुआ उसमें टैक्स देना है, लॉस हुआ उसका सेट ऑफ नहीं है। तो यही चीज़ है, इसमें ज़्यादा रिस्क है। तो आप समझदारी से लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करें, प्लस आप ऐसे प्रोजेक्ट से बचें जो कि स्कैम हो या फिर कोई एक मीम कॉइन हो जो पंप और डंप का स्कीम हो। अच्छे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करेंगे आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा। अब यहाँ पे जो अगला सवाल है वो शिवा बहादुर की तरफ से है, बाइनेंस में थर्टी परसेंट टैक्स लग रहा है या नहीं? तो मैं बता दूं बाइनेंस में टैक्स लगेगा, क्योंकि हाल ही में मैंने एक न्यूज़ देखा है जहां पे गवर्नमेंट ने बाइनेंस से डिटेल मांगा है, जितने भी इंडियन ट्रेडर्स हैं उनके डिटेल्स मांगे गए हैं। तो ऐसे में मुझे चांस लग रहा है कि थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा। ये न्यूज़ मैंने कंफर्मेशन के लिए चेक भी किया था और ये न्यूज़ सही है। तो ऐसे में जो लोग बाइनेंस में trading कर रहे हैं वहाँ पे टैक्स देना पड़ सकता है।
अब यहाँ पे जो अगला सवाल है सोमनाथ गुप्ता की तरफ से, अगर किसी कॉइन में एवरेज करते हैं और उसे कॉस्ट प्राइस में ही सेल कर देते हैं तो क्या टैक्स लगेगा? तो बता दूं, आप अगर प्रॉफिट कमाते हैं तभी आपको टैक्स देना है। जिस प्राइस में आपने बाय किया उसको उसी प्राइस में सेल कर दिया, आपको टैक्स नहीं देना होगा। आपको लॉस भी हो जाएगा उस पर भी आपको टैक्स नहीं देना है, बस आपको प्रॉफिट पे टैक्स देना है। इसी से रिलेटेड बहुत सारे लोगों ने सवाल पूछा है, तो आपको बस प्रॉफिट पे थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा। अब यहाँ पे जो अगला सवाल है बैरागी की तरफ से, क्या Wazirx Exchange बंद हो जाएगी? तो बता दूं ऐसा बिल्कुल नहीं, Wazirx अच्छा और लेजिट एक्सचेंज है जहां पे आप trading कर सकते हैं। फिलहाल अभी जो ट्रेडर्स हैं वो घटे हैं टैक्स की वजह से, बहुत सारे लोगों ने अपने Cryptocurrency को ट्रांसफ़र किया है, तो ऐसे में वजीरएक्स को लॉस तो देखने को पड़ा है, लेकिन ये कभी बंद नहीं होगा। ये एक अच्छा एक्सचेंज है और बहुत सारे ऐसे इंडियन एक्सचेंज हैं जो सुप्रीम कोर्ट के पास गई है, और फ्यूचर में ये जो बड़े एक्सचेंज हैं इसमें कोई रिस्क नहीं है, ये कहीं भागेंगे नहीं। इसके जितने भी फाउंडर हैं इंडिया में रहते हैं, अच्छे खासे न्यूज़ जितने भी न्यूज़ डिबेट होते हैं उसमें आते हैं, गवर्नमेंट के सारी जो गवर्नमेंट है उनके पास सारी डिटेल है, तो ऐसे में आपका पैसा सेफ है, आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा। ये एक्सचेंज अच्छा है, कहीं नहीं बंद होने वाला, ना ही आपका पैसा कहीं लेके भागेगी। अब यहाँ पे जो अगला सवाल है वो क्रिक बज की तरफ से है, भाई क्या 31 मार्च तक अगर किसी क्वाइन में प्रॉफिट हो रहा होगा तो फर्स्ट अप्रैल को उसने भी टैक्स देना होगा या फर्स्ट अप्रैल के पास जो रहेगा उसमें टैक्स देना होगा? तो यहाँ पे इनका सवाल थोड़ा सा समझना मुश्किल है, लेकिन मैं समझ गया हूँ। यहाँ पे इन्होंने पूछा है 31 मार्च को अगर किसी कॉइन में प्रॉफिट हुआ, इन्होंने सेल कर दिया तो जी आपको टैक्स नहीं देना है, क्योंकि ये जो नियम है एक अप्रैल के बाद लागू हो रहा है। एक अप्रैल के बाद अगर आप सेल करेंगे तो आपको प्रॉफिट पे थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। उससे पहले आपको जो, जो भी आपका रूल है बेसिक तरीके से जिस तरीके हम टैक्स पे करते हैं उस तरीके से आपको देना होगा। तो थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले जिन लोगों ने सेल किया है उनको थर्टी परसेंट फ्लैट टैक्स नहीं देना है। अब यहाँ पे अगला सवाल सौरभ की तरफ से है, मैं पाँच हज़ार से ट्रेड करता हूँ, अब मैं क्या करूँ, मैं तो सी ए हायर नहीं कर सकता। तो आपको यहाँ पे बता दूँ सी ए हायर करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन भी टैक्स पे कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। और पाँच हज़ार रुपये से आप trading करते हैं हर महीने और आपको प्रॉफिट होता है, उसमें भी टैक्स देना है, यही प्रॉब्लम है। मैं बता दूं इसी टैक्स को पसंद नहीं किया जा रहा है, इस टैक्स में कोई टैक्स स्लैब नहीं है, यहाँ पे थर्टी परसेंट फ्लैट टैक्स देना है, चाहे आप जितने अमाउंट में भी trading करिए। आप यहाँ पे प्रॉफिट कमाते हैं तो आप ऑनलाइन टैक्स पे कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको सी ए हायर करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे जो सवाल है संतोष कुमार का, सर जी क्या क्रिप्टो में दिस टाइम इन्वेस्ट करना सही टाइम है, क्या बिटकॉइन बुल रन की तरफ जा रहा है? तो बता दूं कि बिटकॉइन अभी जो पोजीशन है वो बुल रन के लिए है। ये जो अप्रैल का महीना है इसमें बिटकॉइन हमें एक अच्छा प्रॉफिट देगा और अच्छा टाइम है क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट करने का। अगर आप ये सोच के आए हैं कि एक हफ्ते चार दिन पाँच दिन में आप लखपति करोड़पति हो जाएंगे, तब क्रिप्टो में आप बहुत ज़्यादा लॉस खा सकते हैं। अगर आप किसी अच्छे प्रोजेक्ट को चुनते हैं, चार महीने पाँच महीने छः महीने दो साल तीन साल, अगर आप मतलब यहाँ पे बोलूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप बिल्कुल सेफ हैं, आप हमेशा प्रॉफिट में ही रहेंगे। आप जो भी क्रिप्टो सेलेक्ट कीजिए, आप अच्छा प्रोजेक्ट अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो आपको प्रॉफिट ही होगा।
तो यहाँ पे आपने जितने भी सवाल पूछे उन सभी को मैंने चुन चुन के लाया और जवाब दिया। यहाँ पे बता दूँ कई सवाल ऐसे थे जो सेम थे, मतलब एक ही सवाल से रिलेटेड 10-15 सवाल थे। तो मुझे लग रहा है कि मैंने जो जो सवाल चुना है सभी को उसका आंसर मिल गया होगा। अगर आपके मन में कोई डाउट है आप बेधड़क इस वीडियो में सवाल पूछिए, मैं जब अगली बार वीडियो लाऊंगा आपके सारे सवालों का जवाब दूंगा। अगला जो संडे होगा आपके लिए स्पेशल होगा। तो अभी इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है, तब तक आऊँगा नए वीडियो में किसी बहुत बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।